हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में बहुत ही आसान तरीके से एक स्टार्टर बनाने की रेसिपी, जिसका नाम है Chicken Lollipop, और इसे आप रमज़ान में इफ्तार पे भी बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत टेस्टी है और बहुत आसान है इसको बनाना और बहुत ही माउथ वाटरिंग ये बनकर तैयार होती है। बच्चे बड़ों सभी को बहुत अच्छी लगेगी। चलिए सीख लेते हैं इसे बनाना। तो इसको बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया हुआ है और इसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में काट कर ग्राइंडर जार में डाली है। इसमें एक छोटे चम्मच यानी कि वन टीस्पून गार्लिक पेस्ट डाल रही हूँ मैं। वन टीस्पून मैंने इसमें नमक डाली है, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और one teaspoon red chilli powder डाली है। क्वार्टर टी स्पून मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाली है। वन टेबल स्पून इसमें लेमन जूस डाल रही हूँ मैं। इसके साथ ही इसमें मैं आधी हाफ प्याज डाल रही हूँ। एक मुट्ठी हरा धनिया मैंने डाला है, अच्छे से पूरा डंठल के साथ में ही डाली है मैंने। एक कप छोटे कप से मैंने गाजर डाली है इसमें। गाजर यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, आप ज़रूर डालें और अगर नहीं है तो फिर कोई बात नहीं है, लेकिन हो तो ज़रूर डालिएगा। वन टेबल स्पून सोया सॉस और तीन स्लाइस मैं ब्रेड के डाल रही हूँ यहाँ पे। तो 250 ग्राम चिकन के लिए तीन ब्रेड स्लाइस काफ़ी होगा और इसके साथ ही इसमें एक अंडा डालेंगे हम लोग। ये सारी चीज़ों को आप किसी चॉपर में या ब्लेंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लीजिए और मिक्सचर तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये जो हम लोग बना रहे हैं स्टार्टर, उसके लिए ये जो मिक्सचर है ये इस तरह का होना चाहिए पिसा हुआ। और अब इसमें मैं कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले मैं इसमें मैजिक मसाला यानी कि मसाला है मैजिक मैगी का जो आता है वो डाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक सैशे ली है, इसके साथ ही मैं इसमें दो टीस्पून कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ। और बस यहाँ पे अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर दूँगी। यहाँ पे आप चाहे तो उसी टाइम भी डाल सकते हैं, लेकिन लास्ट में आप इसको डालिएगा तो ज़्यादा अच्छे से टेक्सचर मिल जाता है। आप चाहे तो हाथों से भी इसको मिक्स कर सकते हैं और मिलाकर साइड पे कर लीजिए। अभी हमें एक स्लरी तैयार करनी है, जिसके लिए मैंने यहाँ पे हाफ कप पानी लिया है और उसमें मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डाली है और घोल लिया है। इसके साथ ही हमें ब्रेड क्रम्स चाहिए होगा, तो फ्रेश ताज़ा ब्रेड को मैंने क्रम्स बना लिया है। और इसके साथ ही मैं इसमें चीज़ क्यूब्स यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने अमूल की चीज़ क्यूब्स ली है और उसको इस तरह से मैं छोटे डाइसेस में कट कर रही हूँ। यानी कि जो एक पूरी क्यूब आती है ना, उसको मैं चार हिस्सों में कट कर रही हूँ इस तरह से छोटे छोटे डाइसेस में। और अब यहाँ पे इसको बनाने के लिए आपको आइसक्रीम स्टिक लेनी होगी और और आइसक्रीम स्टिक की टॉप्स इसमें आपको पियर्स कर देनी है इस चीज़ स्लाइस में, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। इस तरह से यहाँ पे अंदर में इस लॉलीपॉप के एक फ्लेवर रहेगा जो कि चीज़ का फ्लेवर रहेगा, इसीलिए हम लोग यहाँ पे ये ट्विस्ट डाल रहे हैं, उससे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और एक सरप्राइज़ एलिमेंट है जो Chicken Lollipop में स्टार्टर में ऐड होता है। तो बस यहाँ पे देखें हमारा मिक्सचर इस तरह से रेडी है। ये सारे जो स्टिक्स थे मैंने बनाकर रख लिए हैं आइसक्रीम स्टिक्स को और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेना है और इसके ऊपर हमें अच्छे से इसको कवर कर देनी है। बेसिकली जो चीज़ की टॉप हमने लगाई है ना, वो पूरा पूरा कवर हो जाना चाहिए इस मिक्सचर से। तो हाथों पे आप इतना मिक्सचर लें जिससे ये ईज़िली सील हो जाए, बंद हो जाए और थोड़ा दबा दबा कर इस तरह से आप बना लीजिए। बिल्कुल इसी तरह से आपको सारे लॉलीपॉप बनाकर तैयार कर लेने हैं। एक बात का आप ख़ास ख्याल रखें कि अगर ये मिक्सचर आपको हाथों में चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा हाथों को पानी लगा लीजिए या तेल लगा सकते हैं। चिकना कर लेने से ये मिक्सचर बिल्कुल भी नहीं चिपकता है और एक एक कर आइसक्रीम स्टिक्स आपको उठानी है और अच्छे से इसको कवर कर देना है। जो चीज़ क्यूब आपने लगाई है ना, वो पूरा कवर हो जाना चाहिए, वरना फ्राई करते टाइम दिक्कत आ सकती है, ये खुल सकता है और चीज़ मेल्ट होकर तेल में निकल सकता है। तो प्लीज़ आप इस बात का ख़ास ध्यान रखिएगा। देखिए, मैंने इसी तरह से सारे स्टार्टर जो लॉलीपॉप में बना लिए हैं और अब यहाँ पे ये स्लरी भी हमने मिक्स कर दी है। एक लास्ट प्रिपरेशन जिसके लिए हमें दो चीज़ें चाहिए होगी जो कि मैंने आपको बताई। तो जो स्लरी है उसमें आपने ये लॉलीपॉप को डुबोना है, उसके ऊपर एक पतली सी थिन लेयर हो जाती है उस स्लरी की और जैसे ही आपने स्लरी में डुबाई दूसरे हाथ से फ़ौरन आप ब्रेड क्रम्स में कोट कर दीजिए और अच्छे से दबा दबा कर ये जो ब्रेड क्रम्स है आप इसके ऊपर लगा दीजिए। इस तरह से ये जो डुबोने का और कोट करने का प्रोसेस है आपको दो बार करना है। तो दो टाइम में ना बहुत अच्छी थिक कोटिंग हो जाती है और बहुत ही क्रिस्पी क्रंची ये लॉलीपॉप तैयार होता है। तो एक बार ये पहली कोटिंग लगाने के बाद में दोबारा भी मैं इसको अच्छे से कोट कर दूँगी और थोड़ा टाइम पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी फ्राई करने से पहले। इस तरह से आप इसे बनाकर एयर टाइट डब्बे में भी रख सकते हैं। तो अब जब मुझे फ्राई करनी है तो मैंने इसको बाहर निकाल लिया है और यहाँ पे तेल गरम कर लिया है मैंने और गर्मा गर्म तेल में मैं इस तरह से एक एक कर कर ये लॉलीपॉप डालती जा रही हूँ। देखिए तेल का टेम्परेचर बहुत अच्छा गर्म था और उसमें ये क्योंकि ठंडे हैं, फ्रिज से निकाले हुए हैं हमने। जैसे ही हमने इसमें लॉलीपॉप डाला, क्योंकि ये थोड़ा ठंडा है, तेल का टेम्परेचर कूल डाउन होने लगेगा तो अभी फ्लेम आप हाई रखें लगातार और जैसे ही आपको देखें कि इसमें अच्छे से ये सिकने लगा है, इसके एजेस पे कलर आने लगी है, आप फ्लेम को थोड़ा मीडियम कर दीजिएगा। मीडियम फ्लेम पे इसको हमें थोड़े टाइम तक सेकना है तो तीन चार मिनट हो जाए तो इसके कलर आने लगेंगे तो आप इसकी साइड को चेंज कीजिएगा। किसी चिमटे से, कांटे से आप इसको बदल दें इसकी साइड को और थोड़ा केयरफुली यहाँ पे करें, वरना बहुत ही डेलिकेट सॉफ्ट सा होता है ये कहीं टूट ना जाए। तो अभी तो ये जैसे जैसे सीकेगा ना तेल में वैसे स्टिफ होता जाएगा, क्योंकि चिकन ऑलरेडी इसमें सॉफ्ट और टेंडर हो रहा है। प्लस यहाँ पे जितनी अच्छी कोटिंग हमने करी है ना ब्रेड क्रम्स की, इससे ये हार्ड होता जाएगा। तो स्टार्टिंग फ़ेज़ में आप इसको ज़्यादा पलट अलट नहीं करें, वरना ये टूट सकता है। और यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से इसको सेक लेना और ये बहुत अच्छे फ्राई होते हैं, जैसा मैं आपको बता रही हूँ, अगर उस तरह से फ्राई करेंगे तो। देखिए ये अब तेल वापस से मैंने गरम कर दिया है, क्योंकि मैंने आपको बताया बीच में मैंने मीडियम कर दी थी, अभी हाई फ्लेम पे इसको मैं अच्छे से फ्राई कर ले रही हूँ।
और इस पर गोल्डन गोल्डन सा कलर आने लगा है। इस तरह से हल्के ही कम तेल में आप इस तरह के लॉलीपॉप को फ्राई कर सकते हैं और तेल भी कम लगेगा और बहुत अच्छा ये फ्राई होगा। बहुत क्रिस्पी भी बनता है। आप इस तरह से एक बार ये लॉलीपॉप स्टार्टर फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। खाने में बहुत अच्छी लगती है और देखने में बहुत प्यारी तो लग ही रही है। देखिए मैंने बहुत अच्छे से अलट पलट कर सबकी सब तरफ साइड से इसको सेक लिया है और बहुत अच्छा ये सिक चुका है। कलर बता रहा है ये बहुत अच्छा हो गया है और अंदर से जो चिकन का जो कीमा है ना वो भी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका होगा, टेंडर हो चुका होगा। तो बस इस तरह से एक एक कर पीसेस को हमें स्ट्रेन कर कर निकाल लेनी है एब्जॉर्बेंट पेपर पे और इसे थोड़े टाइम इसी तरह से इस पेपर पे रहने दीजिए। उसके बाद में आप इसको टमाटो केचप के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा मज़ेदार बनती है ये। एक बार आप इस तरह से ये Chicken Lollipop स्टार्टर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रमज़ानों में इफ्तार के लिए तो बेस्ट रेसिपी है, एक बार ज़रूर बनाएं। आने वाली रमज़ान में इफ्तार पे ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत अच्छी लगेगी। आगे मैं आपको इसका रिजल्ट चेक करा रही हूँ। ये देखिए, ये आवाज़ सुने इसकी कितनी क्रंची है ये। तो बहुत ही सुपर क्रिस्पी बनती है, एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आपको मैं इसको तोड़ कर भी दिखाऊंगी और चेक कराऊंगी कि इसमें जो अंदर में चीज़ है वो कितना मेल्ट हो रहा है और बहुत माउथ वाटरिंग टेम्पटिंग सा ये दिख रहा है। ये देखें बहता हुआ चीज़, और बस इसको आप डिप करें टमाटो केचप में और बस सर्व करें। बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर से मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को प्लीज़ एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और ऐसे ही रेसिपी लेकर हाजिर होती रहूँगी मैं। बस अपना प्यार सपोर्ट यूँ बनाए रखिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम, तब तक अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Bye, thanks for watching.